एक और फिर से आपके अपने चैनल samiksha Study Point में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत इनोवेटिव, बहुत न्यू और बहुत इजी मॉडल आइडिया रहेगा, इको धूप इको अगरबत्ती। देखिए, फ्लावर वेस्ट से फ्लावर वेस्ट का पुनर्चक्रण करके, फ्लावर वेस्ट को रिसाइकल करके आप लोग इको धूप का model idea science inspire award में दे सकते हैं। कौन से नए मॉडल आइडिया के ऊपर आप लोग सिनॉप्सिस चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें। तो देखिए, यहाँ पर परियोजना का विषय रहेगा सुरक्षित वातावरण, सेव इन्वायरमेंट, और परियोजना का शीर्षक रहेगा, मॉडल का नेम रहेगा इको धूप। इसके बाद परिचय में आप लोग लिखेंगे कि फूल प्रेम और आस्था का प्रतीक माने जाते हैं। भारत में हर छोटे बड़े आयोजन में फूलों का उपयोग किया जाता है। सभी धार्मिक समारोहों, उत्सवों और व्यक्तिगत आयोजनों में फूलों का प्रयोग किया जाता है। प्रत्येक फूल थोड़ा बहुत सुगंध युक्त होता है, लेकिन उपयोग करने के बाद फूलों को या तो खुले में फेंक दिया जाता है या फिर उन्हें पानी में विसर्जित कर दिया जाता है। ऐसे में फूलों को पुनः चक्रण करने की आवश्यकता है। बेटा, इसके बाद आप लोग लिखेंगे समस्या। उपयोग के बाद फूलों को खुले में फेंकना या फिर पानी में विसर्जित करने से वातावरण प्रदूषित होता है। तो ये एक बड़ी समस्या है कि जो अपशिष्ट फूल हैं इनसे हमारा वातावरण प्रदूषित होता है। अगर फूल सड़ते हैं तो इससे दुर्गंध आती है और कीट पतंगे उस जगह पर पैदा होते हैं। तो समस्या हो गई अपशिष्ट फूलों का उत्पादन। और समाधान में आप लोग लिखेंगे कि मैं अपशिष्ट फूलों को या फिर उपयोग होने के बाद फूलों का पुनर्चक्रण कर इको धूप का विचार देने जा रहा हूँ। इको धूप एक मानव उपयोगी उत्पाद है और इससे किसी तरह का कोई पर्यावरण भी प्रदूषित नहीं होता। जब आप इको धूप जलाएंगे तो इससे किसी तरह का कोई प्रदूषण नहीं होता और ये उपयोगी भी है। बेटे, इसके बाद आप लोग लिखेंगे आवश्यक सामग्री। आवश्यक सामग्री में आप लोग लिखेंगे उपयोग किए गए फूल, पानी एक बड़ा बर्तन और उपला यानी जो गाय के गोबर का उपला है उसकी राख हमारे पास होनी चाहिए, हवन सामग्री होनी चाहिए, लोबान, कपूर, मैदा, लकड़ी का पाउडर, यहाँ पर आपको घी भी चाहिए, पानी भी चाहिए। बाकी आप यूट्यूब के ऊपर how to make dhoop in home from waste flower लिखेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियोस आ जाएंगे, वहाँ से आप कोई वीडियो देख सकते हैं और इसकी सामग्री को अपनी तरह से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो आप आवश्यक सामग्री लिखेंगे और इसके बाद लिखेंगे कि आप इको धूप को कैसे बनाएंगे। बेटे, अब आप हमारी वेबसाइट से साइंस Inspire Award के लिए न्यू, इनोवेटिव और प्रीमियम क्वालिटी के सिनॉप्सिस को बाय भी कर सकते हैं। एक सिंगल सिनॉप्सिस को जस्ट आप 49 रुपीज़ में बाय कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्रक्रिया में आप लोग लिखेंगे कि धार्मिक स्थलों और कार्यक्रम से सीधा फूलों को इकट्ठा करें। इन फूलों को आप इसके बाद इन फूलों की छंटनी करें, अलग अलग फूलों को अलग अलग से रखें। इसके बाद आप फूलों को सुखाएं और फूलों को सुखाने के बाद आप सूखे हुए फूलों को मिक्सी में बनाए गए पाउडर को आप एक खुले बर्तन में डालें। अब इस खुले बर्तन में आपको कुछ अन्य सामग्री भी डालनी है, जैसे गाय के गोबर से बने उपले का जो राख है वो डालनी है, गूगल पाउडर डालना है, हवन सामग्री डालनी है, लोबान, कपूर, मैदा, लकड़ी पाउडर, ये सारा कुछ आपने डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। जब ये सारी सामग्री अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो आपने इसमें 2 बड़े चम्मच घी डालना है और थोड़ा सा पानी डालना है। और जिस तरह से आप रोटियां बनाने के लिए आटे की डो बनाते हैं उस तरह से आपको एक डो बनानी है। इसके बाद आपको हाथ से धूप की बत्तियाँ बनानी है। अब आपने जो हाथ से धूप की बत्तियाँ बनाई हैं इनको आप अलग से किसी थाली या किसी बर्तन में रखने और इन्हें आप लोग सुखाएं। इन्हें आप सीधा धूप में भी सुखा सकते हैं और आप इन्हें जो है अंदर कमरे के अंदर रखकर बिना धूप के भी धीरे धीरे सुखा सकते हैं। 6-7 दिनों के बाद ये अच्छी तरह से सूख जाएंगी और आपका इको धूप रेडी हो जाएगा। इसके बाद आप ये देखेंगे कि इसको कैसे प्रयोग करना है। तो प्रयोग ऐसे करना है कि हमें एक धूप की बत्ती लेनी है, माचिस लेनी है, इसको जलाना है और आवश्यकता अनुसार पूजा अर्चना में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जो आपके वेस्ट फ्लावर हैं इनसे सिर्फ इको धूप ही नहीं बनाया जा सकता, इनसे इको अगरबत्ती बनाई जा सकती है, आपका परफ्यूम यानी इत्र बनाया जा सकता है, साबुन बनाया जा सकता है और नेचुरल कलर्स, कपड़ों को डाई करने वाले नेचुरल कलर्स, और अगर वेस्ट फ्लावर बच जाते हैं तो उससे खाद भी बनाई जा सकती है। इस तरह से आप फ्लावर वेस्ट को रिसाइकिल कर सकते हैं। फूलों का जो कचरा है इसे आप लोग पुनः चक्रण कर सकते हैं। वीडियो के लास्ट में आप लोग मेंशन करेंगे लागत, प्रभावशीलता और निष्कर्ष। Science inspire award के कौन से नए टॉपिक के ऊपर आप लोग सिनॉप्सिस चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर भी जरूर करें और science inspire award के डेली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें।